अस्सलाम वालेकुम and hello everyone, welcome back to my channel Zeba and Daughters vlog. तो चलिए आज मैं आपसे शेयर करूंगी आलू कीमा की बहुत ही ये ज़बरदस्त सी recipe और इसको खा के बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ जाता है, ख़ासकर विंटर्स में जब मटर आती है तो आलू कीमा बनाने का मज़ा दुगना हो जाता है और इसको खाने का भी मज़ा जस्ट डबल हो जाता है। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कुकर ले लिया है मैंने यहाँ पे और इसमें दो बड़े चम्मच मैं कुकिंग ऑयल ऐड कर दूँगी। मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो इसमें रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जिसमें लौंग है दो, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, ज़ीरा, स्याह ज़ीरा है और एक तेज़पत्ता, एक सूखी लाल मिर्च है और साथ ही दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा। तो जब आपका तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इसमें ये आप सारे साबुत खड़े मसाले ऐड कर दें और बस इसको कुछ सेकंड के लिए सौटे करेंगे। फिर इसमें एक बड़ी प्याज मैंने यहाँ पे कट करके रखी थी, स्लाइस कट करके, तो वो इसमें ऐड कर देंगे। अब खूब अच्छा सा फ्लेवर हमारे तेल में आ जाता है खड़े मसालों का। उसके बाद से हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे और जैसे ही प्याज का हल्का सा कलर चेंज होगा उसमें हम ऐड कर देंगे कीमा। तो मैं यहाँ पे मटन का कीमा यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने इसको छन्नी में छान के रखा हुआ, तो इसने एकदम छन्नी का शेप देखिए ले लिया है। बहुत अच्छे से कीमे को वॉश कर लेंगे, उसका पानी सारा ड्रेन आउट कर लेंगे और फिर इसको इसमें ऐड कर देंगे। और अब इसी वक्त ही इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा एक चम्मच के करीब नमक और जिंजर गार्लिक का पेस्ट एक बड़े चम्मच। और फिर इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इस कीमे की रॉ स्मेल जो होती है वो चली ना जाए, क्योंकि अच्छे से कीने कीमे की भुनाई करना नमक और जिंजर गार्लिक के पेस्ट के साथ बहुत ज़रूरी होता है। और यहाँ पे कुछ पाउडर मसाले हैं जिसमें दो बड़े चम्मच है धनिया पाउडर, एक चम्मच है लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच है टर्मरिक पाउडर और ज़ीरा मिर्चा ज़ीरा पाउडर है आधा चम्मच के करीब। तो ये चारों पाउडर मसाले इसमें ऐड कर देंगे। बहुत अच्छे से हमारी कीमे की भुनाई हो गई थी। अब इसमें पाउडर मसाले हमने ऐड कर दी हैं, तो इनके साथ भी एक दो मिनट भून लेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा सा टमाटर और ये तीन हरी मिर्च हैं जिसको मैंने दो टुकड़ों में कट कर लिया है। हाँ, कीमों में हरी मिर्च का भी बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है और टमाटर डालेंगे तो आपका कीमा बहुत ही जूसी सा और टेस्टी सा बनेगा। देखिए मैंने इतना जिंजर गार्लिक का पेस्ट यूज़ किया था स्टार्टिंग में।
और अब इन सब चीज़ों को भी एक बार भून लेंगे जब तक टमाटर आपके गल जाएँ बढ़िया से। अब इसमें आधा कप के करीब मैंने पानी ऐड कर दिया है। और अब इस कुकर की लिड लगा देंगे और फुल फ्लेम पे एक सीटी आने तक इसको कुक करेंगे और इसके बाद पाँच मिनट स्लो आंच पे। चूँकि मटन का कीमा जो है जल्दी से पक जाता है तो ज़्यादा इसको देर तक पकाएँगे नहीं। तो देखिए यहाँ पे फिर से मैंने फ्लेम ऑन कर दी है। अब जितने भी हमने जो खड़े मसाले साबित डाले थे तो इनको हम एक एक करके निकाल लेंगे। ऐसा करने से क्या होता है ना, कीमे को जब आप खा रहे हो तो ये डर रहता है कहीं आपके मुँह के नीचे लौंग ना आ जाए, इलायची ना आ जाए। और हरी मिर्च भी मैंने बड़ी कट करी थी कि किसी को जैसे पसंद नहीं होता है ना तो खाने का मज़ा मज़ा जो है वो किरकिरा हो जाता है अगर ये सारी चीज़ें आ जाएँ। तो अब मैंने इसमें ऐड कर दिया था गरम मसाला पाउडर आधे चम्मच के करीब। इसमें डालेंगे इसका मेन इंग्रेडिएंट मटर, क्योंकि सर्दियों का सीज़न हो और मटर का यूज़ ना हो तो फिर ऐसा नहीं चलता है। हर एक चीज़ में मटर ज़्यादा यूज़ की जाती है और keema matar का तो अपना ही अलग मज़ा होता है। इसी वक्त आप चाहें तो इसमें एक आलू भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको आलू खाना पसंद हो तो। और ये हरी धनिया पत्ती इसमें ऐड कर देंगे और एक बार इसको फिर से अच्छे से चला लेंगे। और देखिए सारा पानी जब हमने कुकर खोला तो इसमें काफ़ी पानी था, तो इसमें एक बार फिर से विसिल लगा देंगे थोड़ा सा पानी और डाल के, ताकि कीमा लगे ना हमारा। और वैसे एकदम सूखा सूखा जिसको पसंद हो वो उसी हिसाब से इसमें पानी ऐड करें। तो ये देखिए हमारा keema matar बन के रेडी हो गया है। तो इसको सर्व कर लेते हैं। तो ज़रूर से आप लोग ये recipe ट्राई करिएगा इस विंटर्स में और keema matar के लुत्फ़ उठाइएगा। फिर मिलूँगी आपसे नेक्स्ट recipe में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।